Hello guys, good afternoon. आज है सेंसेक्स की एक्सपायरी और यहाँ पे मैंने एक ट्रेड ऐड किया है HERO ZERO, और यहाँ पे मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं मोमेंटम दबा के आएगा अपसाइड, तो इसीलिए मैंने थोड़ा जल्दी ट्रेड ले लिया है। वैसे मैं ढाई तीन बजे के आसपास का ट्रेड लेता हूँ HERO ZERO, बट मैंने अभी जल्दी ट्रेड ले लिया है। उसका रीज़न यही है क्योंकि मुझे लग रहा है यहाँ से अच्छा मोमेंटम आना चाहिए। और यहाँ पे चौहत्तर दो सौ का जो कॉल है वो मैंने बाई किया है और अड़तीस रुपये के आसपास की मेरी बाइंग है और अभी चौंतीस पे चल रहा है, थोड़ा सा नीचे चल रहा है, बट अभी टाइम काफ़ी है मार्केट में। और मार्केट देखेंगे आप तो अभी चौहत्तर हज़ार पे भी नहीं चल रही, उससे भी थोड़ा नीचे है, तिहत्तर नौ सौ पचास पे है। तो ये थोड़ा दूर का मैंने लिया है ओटीएम, और स्टिल मैंने इसलिए लिया है क्योंकि मैं कॉन्फिडेंट हूँ कि यहाँ से आराम से मार्केट ऊपर जा सकता है, चांसेस पूरे पूरे हैं। क्योंकि अगर आप मार्केट का ऑल टाइम हाई देखेंगे तो वो चौहत्तर हज़ार सेंसेक्स की बात कर रहा हूँ मैं, चौहत्तर हज़ार दो सौ पचास के आसपास का है। तो डेफिनेटली एक जंप मारेगा यहाँ पे सेंसेक्स और चौहत्तर हज़ार दो सौ एटलीस्ट ट्राई करेगा टच करने का। तो अगर चौहत्तर दो सौ भी ट्राई करता है तो मेरे को तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पे चाहिए होता है, डेफिनेटली मैं हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट लेना चाहूँगा। तो मैंने अगर थर्टी एट पे लगाया है, चालीस मान लो, तो अस्सी पे आते ही मैं यहाँ पे एग्जिट करने का मेरा प्लानिंग रहेगा कि हंड्रेड परसेंट लिया और एग्जिट किया, क्या, ताकि जितना का मैं रिस्क ले रहा हूँ एटलीस्ट उतना प्रॉफिट तो मेरा बने, राइट। तो यहाँ पे अभी चौंतीस रुपये के आसपास का चल रहा है सेंसेक्स का एक्सपायरी जो है वो आज की है, आज सेंसेक्स की एक्सपायरी है, साथ में आज निफ्टी की भी है, बट निफ्टी से बढ़िया मैंने सेंसेक्स का ट्रेड आज लिया है। मुझे लगा कि यहाँ पे मोमेंटम थोड़ा वही है कि सेंसेक्स में ज़्यादा लगता है, एकदम से जो उछाल आता है, और ऑप्शन बायर को यही चाहिए होता है कि वॉलेटिलिटी थोड़ी ज़्यादा हो। तो आज इसी बेसिस पे ये गेम खेली है और अब देखते हैं कि सक्सेसफुल होते होता हूँ या नहीं होता हूँ बेसिकली, क्योंकि यहाँ पे अभी दो बजे हैं, डीके भी लग सकता है, उसका भी रिस्क मैंने लिया है, बट यहाँ पे चांसेस मुझे लग रहे हैं हाई है कि आराम से यहाँ से जो मैंने अड़तीस का लिया है वो अस्सी पार हो जाना चाहिए, जो मेरा टारगेट है वो हो जाना चाहिए। बाकी अभी वेट करेंगे तभी एग्जैक्टली पता चलेगा, क्योंकि अभी दो बजे का टाइम हो रहा है, तो थोड़ा सा टाइम है मार्केट में, थोड़ा सा वेट करते हैं और देखते हैं कि क्या रहता है। और फोर्टी थ्री पे अभी चल रहा है, बट अभी एकदम से नहीं बोलूँगा कि एकदम से अस्सी पे आ जाएगा, कुछ टाइम ले सकता है, दस पंद्रह मिनट भी ले सकता है। रीज़न उसका यही है कि मोमेंटम तो है मार्केट में, बट मार्केट ऊपर भी जाएगा तो एकदम से वही है कि प्रीमियम डबल नहीं होगा, क्योंकि मार्केट जो ये मैंने लिया है वो काफ़ी ओटीएम है। इस टाइम कॉल के प्राइसेस बहुत हाई हैं एज़ कंपेयर टू पुट, तो जाहिर सी बात है सीधा सीधा विन विन सिचुएशन में कॉल है यहाँ पे, और चौहत्तर हज़ार का कॉल ही ज़्यादा है। अगर आप पुट देखेंगे तो पुट देखो आप अभी चौहत्तर हज़ार पे भी के आसपास है market, call win win situation में यहाँ पे। तो इसी बेसिस पे भी यहाँ पे लग रहा है मुझे मोमेंटम अपसाइड डेफिनेटली आना चाहिए। तो एक बस हाई उसी की स्पाइक की मैं वेट कर रहा हूँ कि यहाँ पे स्पाइक आए और यहाँ पे मेरा टारगेट अचीव हो, क्योंकि ज़्यादा मैं लंबा टारगेट लेके नहीं चल रहा, डेफिनेटली नहीं लूँगा, क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी ओटीएम है। तो यहाँ से पाँच सौ पॉइंट का अप मूव तो नहीं आएगा डेफिनेटली। तो देखते हैं अभी बाकी बत्तीस पे चल रहा है, मेरे रेट से तो नीचे चल रहा है, बट इतना कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि सेंसेक्स के स्पाइक जो आते हैं वो पता भी नहीं चलता कि कब डबल हो जाए आपका प्रीमियम। तो अभी मार्केट थोड़ा सा नीचे आ गया है, चौहत्तर हज़ार से तिहत्तर नौ सौ पे आ चुका है, बट फिर भी स्टिल हम वेट करेंगे और आ जाना चाहिए हमारा टारगेट। थोड़ा सा वेट तो डेफिनेटली करना ही पड़ेगा, बाकी देखते हैं अभी। तो यहाँ पे चौवन पे आ चुका है, चौवन पचपन अट्ठावन साठ टच कर चुका है सिक्सटी, और एट्टी का हमारा टारगेट है। तो देखते हैं अभी सिक्सटी फोर आ रहा है और सत्तर आ चुका है, छिहत्तर आ चुका है, सेवेंटी नाइन, एट्टी पार करते ही हम एग्जिट करेंगे। वापस से नीचे आ गया। आप देखो वॉलेटिलिटी चेक करो कितनी है। हमारा एक टाइम पे सात आठ हज़ार का प्रॉफिट आ गया था, बट वही है कि एट्टी पार ही नहीं हुआ और वहाँ से नीचे आ गया, वापस से बावन तिरपन पे आ गया है, बट कोई इशू की बात नहीं है, वापस से जाएगा। वॉलेटिलिटी बहुत है इस टाइम ना मार्केट में, बहुत ज़्यादा। अस्सी सेवेंटी नाइन I guess गया था, सेवेंटी फाइव सेवेंटी नाइन तक गया था, उसके बाद वापसी आ गया और वापस पचास पे अभी घूम रहा है। तो यहाँ से आ जाएगा अभी एक स्पाइक आता ही, ज़्यादा नहीं, सेंसेक्स में एक थोड़ा सा पचास साठ पॉइंट्स का स्पाइक आएगा तो ये अपने आप ही अस्सी पहुँच जाएगा। अभी टाइम बहुत है एक्चुअल में, प्रॉब्लम वाली बात इसलिए भी नहीं है क्योंकि टाइम बहुत है। दो बज के बारह मिनट हुए हैं अभी, मार्केट में काफ़ी टाइम है बिताने के लिए, और यहाँ पे डीके लगेगा। बट हाँ, यहाँ पे आ, मुझे लग रहा है कि मार्केट को ऊपर जाना चाहिए, क्योंकि मार्केट यहाँ से ऊपर डेफिनेटली जाएगी जैसा चार्ट बता रहे हैं। और आ, सिर्फ चार्ट नहीं होता, एक्सपीरियंस भी होता है। और, और जो ऑल टाइम हाई है चौहत्तर दो सौ पचास का है, तो डेफिनेटली उसके नियर जानी चाहिए, चाहे दो सौ तक जाए, डेढ़ सौ तक जाए, कहीं भी जाए हमारा काम हो जाएगा। इवन सौ तक भी जाएगी, चौहत्तर एक सौ पार करते ही हमारा यहाँ पे डबल हो जाएगा जो हमारा चौहत्तर दो सौ का कॉल है। तो उसी बेसिस पे हमने ट्रेड लिया है, वो हमारा सक्सेसफुल हो जाएगा फिर। तो बस अब देखते हैं, छियालीस सैंतालीस पे चल रहा है, थोड़ा सा नीचे आ गया है, बट कोई इशू नहीं है, ऊपर आते भी देर नहीं लगेगी। आ, पता भी नहीं चलेगा कि कौन से एक मिनट की कैंडल होगी जिसमें ये पूरा पचास से अस्सी नब्बे भी चला जाएगा। तो हमें तो अस्सी पे काट देना, अस्सी आते ही दिखते ही हम मार्केट से एग्जिट हो जाएंगे, अपना हंड्रेड परसेंट ले लेंगे। और अस्सी का टारगेट मैंने सेट किया हुआ अपने माइंड में, तो यहाँ से बस पंच करने की देर रह जाएगी कि अस्सी दिखते ही हम तुरंत निकल जाएंगे मार्केट से। और साठ पे भी आ गया, देखो बासठ पे आ गया। मैंने कहा था अब देर नहीं लगेगी, पाँच छः हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है अभी, अट्ठावन सौ का, छः बावन सौ का आ गया प्रॉफिट। मतलब इतनी फ्लक्चुएशन देखो, सैंतालीस सौ का आ गया, फ्लक्चुएशन इतनी ज़्यादा है कि पाँच दस पॉइंट तो कुछ भी नहीं है, मतलब ऊपर नीचे ऐसे ही हो रहा है। तिरपन पे आ गया। तो वही है कि वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है और यही फेवर करती है ऑप्शन बायर को। तो आज ऑप्शन बाइंग जल्दी लेने का पर्पस ही ये था, क्योंकि मैं वेट करता तो बाद में पता नहीं तीन बजे कैसा ट्रेड मिलता क्या नहीं मिलता, तो इसलिए हमने टाइम से ट्रेड लिया है। और ये चीज़ देखनी पड़ती है, सारी चीज़ें ये देख के ही काम होता है, इसके बिना काम नहीं होता। और हर बार एक ही स्ट्रेटेजी काम नहीं करती, थोड़ा आपको चेंजेस करने पड़ते हैं अपनी जो स्ट्रेटेजी है उसमें कुछ ना कुछ। हमेशा एक ही तरीके से ट्रेड लोगे तो बात नहीं बनेगी, थोड़ा प्रेजेंस ऑफ माइंड की भी ज़रूरत होती है मार्केट में। डेफिनेटली पैसा बनाना है तो ये चीज़ तो करनी पड़ेगी यार, थोड़ा सा दिमाग तो लगाना ही पड़ेगा, बिना दिमाग लगाए तो कुछ भी नहीं हो पाएगा, कहीं भी पैसा नहीं बन सकता। तो अभी चल रहा है हमारा इक्यावन पे चल रहा है, साठ पे आ गया था, उसके बाद वापस से नीचे आ गया अगेन, तो पचास के आसपास चल रहा है। बट इतनी टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि मुझे लग रहा है कि आ जाना चाहिए स्पाइक, और टाइम भी काफ़ी है, अभी एक घंटा है पूरा पूरा।
तो एक घंटा काफ़ी होता है, मोर देन इनफ। और मार्केट अभी चौहत्तर के आसपास ही चल रही है, तो स्पाइक आने में प्रीमियम्स को देर नहीं लगेगी। चौहत्तर दो सौ का जो कॉल है उसको देखते हैं हम कितना, अस्सी का हमारा टारगेट है, बाकी ऊपर जो भी जाए हमारा टारगेट दे के निकल ले, चाहे कहीं भी जाए। उसके बाद फिर हम ध्यान नहीं देते, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। छप्पन देखो आ गया है, साठ आ गया है, आ जाना चाहिए यार, आ जाना चाहिए, डेफिनेटली आना चाहिए। साठ तो आ गया, देखो बीस पॉइंट की दूरी है, कुछ भी नहीं है सेंसेक्स के लिए बीस पॉइंट, तो मेरे को लग रहा है कि आना चाहिए। बहत्तर आ गया गाइस, पिचहत्तर, सतहत्तर, तिरासी, चलो जी एग्जिट करते हैं। सेवेंटी सेवन आ गया, एटी सिक्स, एटी फाइव कर दिया एग्जिट, तो यहाँ पे एग्जिट कर दिया है और दस हज़ार सात सौ सत्तर का प्रॉफिट हमारा हो चुका है। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, और जो मेरा मोमेंटम कैच करने का आज का तरीका था वो आपको कैसा लगा डेफिनेटली बताना। और आपने आज के जो इतना बड़ा मूव आया है सेंसेक्स और निफ्टी में, आज एक्सपायरी भी दोनों की थी, तो आपने कैच किया मूव या नहीं किया तो कमेंट करके बताना। और कैच किया तो प्रॉफिट किया, लॉस किया, वो चीज़ भी बताना ज़रूर। और बाकी वही है कि एक्सपीरियंस मैटर करता है, ये आज भी आपने देख लिया होगा, डेली आप देखते ही हो मेरी ट्रेडिंग में, तो ये झलकता होगा मेरी ट्रेडिंग में, एक्सपीरियंस बहुत मैटर करता है। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.